देश की Modi Sarkar अक्सर ही विवादों में घिरी रहती है। सरकार की नीतियों के चलते उस पर सवाल उठते ही रहते हैं, लेकिन अब एक ऐसे मामले में सरकार घिर गई है जो देश की कुप्रथा से जुड़ा हुआ है। ऐसे में ShivSena सांसद ने Modi Sarkar की शिक्षा नीति को भी सवालों के कटघरे में खड़ा कर दिया है। आखिर क्या है मामला और अब किस मुद्दे पर घिरी सरकार, जानने के लिए देखिए ये रिपोर्ट।
भारत में सदियों से कई कुप्रथाएं चली आ रही हैं, जिनमें से कुछ पर पूरी तरह लगाम लग चुका है। इसके लिए कठोर कानून भी बनाए गए, लेकिन कुछ कुप्रथाएं अभी जारी हैं। इन्हें लेकर जागरूकता फैलाई जा रही है। समाज की ऐसी ही एक बड़ी कुप्रथा है दहेज, जिसके चलते न जाने कितनी लड़कियों की जान चली जाती है या उनके घर नहीं बस पाते। दहेज पर देश में सख्त कानून बना है, लेकिन अभी भी खुलेआम दहेज के लालची लोग इसे अपना अधिकार मानते हैं। ऐसी कुप्रथाओं को शिक्षा के माध्यम से बहुत हद तक रोका जा सका है, लेकिन बीजेपी राज में एक बार फिर इन कुरीतियों को बढ़ावा दिया जा रहा है और हैरानी की बात है कि इसके लिए शिक्षा का ही सहारा लिया जा रहा है। दरअसल सोशल मीडिया पर एक किताब के कुछ पन्ने वायरल हो रहे हैं, जिसमें दहेज के फायदे गिनाए जा रहे हैं और सबसे ज्यादा हैरानी की बात यह है कि ये किताब बीएससी सेकेंड ईयर में पढ़ाई जाने वाली किताब है। बता दें कि इस किताब में दहेज को लेकर कई आपत्तिजनक बातें लिखी गई हैं। एक पैराग्राफ में तो यहाँ तक लिखा है कि दहेज की मदद से बदसूरत लड़कियों की शादी हैंडसम लड़कों से हो जाती है। अब ऐसे में शिक्षा मंत्रालय सवालों के घेरे में आ गया है। ShivSena की राज्यसभा सांसद Priyanka Chaturvedi ने इस किताब के खिलाफ आवाज उठाई है। उन्होंने केंद्रीय शिक्षा मंत्री Dharmendra Pradhan से इसमें दखल देने की भी अपील की। इतना ही नहीं, उन्होंने केंद्रीय शिक्षा मंत्री को पत्र लिखकर ऐसी किताबों को तुरंत सर्कुलेशन से हटाने की भी अपील की। TWITTER पर उन्होंने लिखा, ऐसे किताबों का हमारे पाठ्यक्रम में होना देश और संविधान के लिए शर्मनाक है। यानी देश में इस तरह की किताबों का पढ़ाया जाना कहीं ना कहीं शिक्षा मंत्रालय की लापरवाही का बहुत बड़ा सबूत है। दरअसल बीएससी सेकेंड ईयर की किताब text book of sociology for nurses में राइटर टीके इंद्राणी ने कई पॉइंट्स में दहेज प्रथा को सही साबित करने की कोशिश की है। उन्होंने लिखा कि दहेज में मिलने वाली टीवी फ्रिज से गृहस्थी बसाने में मदद मिलती है। ऐसे ही एक पॉइंट में उन्होंने लिखा है कि कम दहेज देने के लालच में ही माता-पिता अपनी बेटियों को पढ़ाते हैं। किताब के सबसे विवादित हिस्से में उन्होंने लिखा है कि दहेज की मदद से बदसूरत लड़कियों की शादी में आसानी होती है। आपको बता दें कि देश में 1961 में ही दहेज प्रथा के खिलाफ कानून बना दिया गया था, लेकिन ये आज भी बदस्तूर जारी है। ऐसे में बीजेपी की इस लापरवाही से क्या होगा देश का भविष्य, ये सोचने वाली बात है। DB live ki report.